हेलो दोस्तों, welcome to Pariksha Institute 2.0। It's me Purushottam Kumar. और दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक अलग तरह की क्लास आज ये होने वाली है, जिसमें आपको चैप्टर फर्स्ट का a letter to god का मैं यहाँ पर long answer करवाने वाला हूँ। लेकिन during examination you have to learn more than long answer to complete your question paper. But यहाँ पर आपको जब एग्ज़ाम आते हैं तो क्या करना होता है, आपको बहुत सारे Question पेपर लर्न करने पड़ते, मतलब क्वेश्चंस के आंसर लर्न करने पड़ते हैं लॉन्ग, जिससे आपको उसमें लर्न करने में बहुत ही प्रॉब्लम्स होती है। लेकिन यहाँ पर मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, इसमें आपको बहुत सारे Question के आंसर नहीं लर्न करने हैं लॉन्ग, आपको केवल एक ही यही लर्न कर लेना है और इस, इसको लर्न करने से आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। तो बिना देरी के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसमें इंट्रोडक्शन दिया गया है। इंट्रोडक्शन क्या है? The story a letter to God by G L Fuentes revolves around the idea of having unquestionable belief in something. The story is set in a Latin American country. Fuentes depicts unwavering faith of a farmer in God. चलिए इसकी Hindi भी साथ-साथ हम स्टडी करते रहेंगे, जिससे कि हमारा जो सिलेबस है वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और हम अच्छे से उसको कंप्लीट कर पाएँ। इसकी Hindi है, जी एल फ्यूंट्स की कहानी a letter to god किसी चीज़ में निर्विवाद विश्वास रखने के विचार के इर्द गिर्द घूमती है। कहानी एक लैटिन अमेरिकन अमेरिकी देश पर आधारित है। फ्यूंट्स ने एक किसान के ईश्वर में विश-, ईश्वर में अटूट विश्वास को दर्शाया है। तो इसमें किसान कौन है? लेंचो। और लेंचो के अटूट विश्वास को इस कहानी में फ्यूंट्स ने दर्शाया है और भगवान में कैसा उसका विश्वास है उन बातों के बारे में इसमें बताया गया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट हेडिंग हमारी। नेक्स्ट हेडिंग है लेंचोस ट्रबल्स। तो लेंचो की क्या परेशानियां थी? Lencho was a farmer, lived on a low hill and his harvest was totally destroyed by the hailstorms, so he said had nothing remained to remain to eat. Therefore he wrote a letter to God asking for hundred pesos as help. तो उसके पास कुछ भी नहीं बचा था। चलिए इसकी भी Hindi जान लेते हैं जिससे कि हमारा और भी क्वेश्चन ये का आंसर जो है वो इजी हो जाए। लेंचो एक किसान था जो एक निचली पहाड़ी पर रहता था और उसकी फसल ओलावृष्टि से पूरी तरह नष्ट हो गई थी, तो वह उदास था। उसके खाने के पास खा, उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा था, इसीलिए उसने भगवान को एक पत्र लिखकर मदद के रूप में सौ रुपये या सौ पैसे मांगा। अब देखो यहाँ पर पोस्ट मास्टर की क्वालिटीज़ क्या है, पोस्ट मास्टर्स क्वालिटीज़। तो पोस्ट मास्टर्स की क्वालिटी क्या है? The post master was a amiable person and had collected money from his employees and his friends. He himself gave a part of his salary. He was able to send him only seventy rupees. तो पोस्ट मास्टर एक मिलनसार व्यक्ति था और उसने अपने कर्मचारियों और अपने दोस्तों से धन एकत्र किया था। उस, उन्होंने खुद अपने वेतन का एक हिस्सा दिया, वह उसे केवल सत्तर रुपये ही भेज सका। अब नेक्स्ट हेडिंग हमारी क्या है? His reaction after receiving money. Lencho जब पैसे लेंचो को मिल जाते हैं तब उसका रिएक्शन कैसा होता है, कैसा वो रिएक्ट करता है, चलिए वो भी देख लेते हैं। When Lencho got money and counted it, he became angry. Therefore he wrote another letter. He wrote in, kindly send me rest money, I had much need, but don't send by the mail because post office employees are bunch of crooks. इसकी Hindi क्या है देखते हैं। लेंचो को पैसे मिले और उसने गिना तो वह क्रोधित हो गया, इसीलिए उन्होंने एक और पत्र लिखा। उन्होंने लिखा, कृपया मुझे बाकी पैसे भेजें, मुझे बहुत ज़रूरत थी, लेकिन डाक से ना भेजें क्योंकि डाकघर के कर्मचारी बदमाशों के झुंड हैं। तो डाकघर के कर्मचारी बदमाशों के झुंड हैं, ऐसा उसने कर्मचारियों को कहा, क्योंकि उसको केवल सत्तर पैसे ही मिले तो वो समझ रहा था कि डाकघर के जो कर्मचारी हैं उन्होंने उसके पैसे चुरा लिए हैं, इसलिए ऐसे शब्दों का उसने प्रयोग किया। तो इस प्रकार से ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है। आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, और अगर क्लास अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास से लोग जुड़ सके। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, bye bye, thanks for watching.